चलो बच्चों अब देखते हैं example 6.7। A bob of mass m is suspended by light string of length L. यहाँ फिगर देखिए, ये है एक बॉब जिसका मास है m और ये है एक स्ट्रिंग जिसकी लेंथ है L, उस पे से इसे ऐसे सस्पेंड किया हुआ है यहाँ से। ऑलराइट, अब आगे, it is imparted a horizontal velocity v0 at the lowest point A. देखो ये इसका लोएस्ट पॉइंट है A, यहाँ पे इसको v0 velocity दी जाती है। ऑलराइट, अब आगे देखते हैं। देखिए lowest point A such that it completes a semicircular trajectory in the vertical plane with the string becoming slack only on reaching the topmost point C. यानी कि यहां से जो v0 velocity दी है वो इस तरह से दी है ताकि जब ये highest point, topmost point C पे पहुंचता है तब इसकी जो स्ट्रिंग है वो स्लैक होती है। देखो अगर यहाँ पे वेलोसिटी बहुत ज्यादा दे दी तो होगा ये कि ये इतना फास्ट यहाँ से पास होगा कि यहाँ पे जो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, जिसे हम स्यूडो फोर्स भी कहते हैं, जो कि बाहर की ओर लगता है, वो बहुत ज्यादा होगा। तो ऐसे में स्ट्रिंग में टेंशन होगा, राइट। यहाँ पे क्या कहा है कि स्ट्रिंग में टेंशन नहीं रहता है, स्ट्रिंग स्लैक हो जाती है, यानी कि टेंशन नहीं रहता है। और दूसरी बात ये भी समझ लो, अगर वेलोसिटी बहुत कम दी तो होगा ये कि ये बॉब शायद यहीं से कहीं से ऐसे रिटर्न गिर जाएगा, यहां से यहां तक जाएगा और फिर यहां से ही वापस ऐसे नीचे गिर जाएगा, वो पूरा सेमी सर्कुलर पाथ पूरा ही नहीं कर पाएगा। अंडरस्टूड? तो हमें एक ऐसी पर्टिकुलर वेलोसिटी v0 इसे देनी है ताकि ये सेमी सर्कुलर पाथ तक तो जाए, सी पॉइंट तक तो पहुंच ही जाए, लेकिन सी पॉइंट पे पहुंचकर उसके पास टेंशन कुछ भी ना हो, स्ट्रिंग में टेंशन ना हो, यानी कि स्ट्रिंग जो है वो स्लैक रहे। आई बात समझ में? अब आगे बढ़ते हैं। देखिए this is shown in figure, ये फिगर में सब कुछ दिखा है। Obtain an expression for v0, यानी कि ये जो v0 है इसके लिए इक्वेशन तैयार कीजिए। Second, the speeds at point B and C, यानी कि इस B पॉइंट और C पॉइंट पे इसकी जो स्पीड होगी वो भी फाइंड कीजिए। 3, the ratio of kinetic energies KB and KC at B and C point, यानी कि इस B पॉइंट और C पॉइंट पे इसकी काइनेटिक एनर्जी जो भी हो उसका रेशियो भी फाइंड करना है। Comment on the nature of the trajectory of the bob after it reaches the point C, यानी कि यहां पे पहुंचने के बाद इस बॉब की ट्रेजेक्टरी कैसी रहेगी ये भी बताइए। चलिए सबसे पहले तो मैं इन तीनों पॉइंट्स पे इसकी जो वेलोसिटी है उसका वेक्टर शो कर देता हूं।
ऑब्वियस सी बात है कि ये वेक्टर्स टेंजेंशियल डायरेक्शन में होंगे, राइट। तो ये तो हो गया v0, यहाँ पे ये है VB नाम दे देता हूँ, और यहाँ पे ये है VC, velocity at C point यानी कि VC, राइट। अब इसे हम सॉल्व कैसे करेंगे ये मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, एक तो हर एक पॉइंट के ऊपर हम फोर्स का इक्वेशन लगाएंगे और दूसरा हर एक पॉइंट के ऊपर टोटल एनर्जी यानी कि उसकी मैकेनिकल एनर्जी का इक्वेशन हम तैयार करेंगे, राइट। इस तरह से टोटल छह इक्वेशन बनेंगे। इन छह इक्वेशन से हमारे ये आंसर सारे निकल के आ जाएंगे। कैसे होगा ये, चलिए देखते हैं। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे नीचे का जो पॉइंट है यानी कि पॉइंट ए। मैं आप लिख लेता हूं फॉर पॉइंट ए, ओके। यहां पे अगर हम फोर्स का इक्वेशन लगाएं तो समझिए क्या होगा। देखिए, एक फोर्स तो नीचे की ओर लगेगा, वो है mg, ऑब्वियस है, और दूसरा फोर्स देखिए इस स्ट्रिंग में खींचाव प्रोड्यूस होगा, यानी कि स्ट्रिंग में एक टेंशन प्रोड्यूस होगा, तो वो टेंशन है TA, ए पॉइंट का टेंशन है तो लिख रहे हैं हम TA, ऑलराइट। इसके अलावा एक और फोर्स होगा जो कि यहाँ पे नहीं बताया, मैं दिखा देता हूं आपको। देखिए, जब आप इसे वेलोसिटी v0 देते हो तो ये यहीं से ऐसे सर्कुलर पाथ पे मोशन शुरू कर देगा, राइट। अब जब ये सर्कुलर पाथ पे मोशन कर रहा है तो आपको पता है कि इसमें सेंट्रीफ्यूगल फोर्स प्रोड्यूस होगा, ऐसे बाहर की ओर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स या फिर जिसे हम स्यूडो फोर्स भी कहते हैं वो प्रोड्यूस होगा। और आपको याद होगा कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यानी कि स्यूडो फोर्स जो है वो सेंट्रीपेटल जितना ही होता है, यानी कि M V square upon R जितना ही होता है, सही है। तो हम यहाँ पे ये फोर्स भी यानी कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स भी दिखा देते हैं। देखिए यहाँ पे वेलोसिटी जो है वो v0 है, तो ये m v zero square upon R. अब आर यानी कि स्ट्रिंग की लेंथ हो जाएगी, है ना, आर यानी कि स्ट्रिंग की लेंथ ही हो जाएगी, तो ये हो जाएगा m v zero square upon L. तो कहने का मतलब ये है कि नीचे की ओर दो फोर्स है, m g plus m v zero square upon L, और ऊपर की ओर एक ही फोर्स है टेंशन। तो ये टेंशन इन दोनों फोर्स को बैलेंस कर रहा होगा। तो मैं लिख सकता हूं यहां पे कि tension T A will be equal to M G plus M V zero square upon L, सही है। इसको हम नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर वन।
तो ये हो गया फोर्स का इक्वेशन। अब हम बात करते हैं Energy का इक्वेशन। Energy यानी कि मैकेनिकल Energy. अब देखिए मैकेनिकल Energy यानी कि kinetic energy plus potential energy. अब काइनेटिक Energy ए पॉइंट के ऊपर जो है वो हो जाएगी M V zero square by two, या फिर कहें one by two M V zero square, plus potential energy हो जाएगी जीरो। समझना, देखिए ये लोएस्ट पॉइंट है, राइट? तो लोएस्ट पॉइंट पे हम पोटेंशियल Energy जीरो लेंगे तो ये हो जाएगा जीरो। तो इन शॉर्ट यहाँ पे जो मैकेनिकल Energy है वो one by two M V zero square ही होगी। इसको हम नाम दे देते हैं इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। अब हम बात करते हैं दूसरा पॉइंट फॉर पॉइंट बी। अब बी पॉइंट पे आप देख पा रहे हो कि ऊपर की ओर वेलोसिटी है वी बी। अब इससे इस बॉब को यहां बाहर की ओर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स या फिर कहें कि, अ, स्यूडो फोर्स लगेगा। इस वजह से स्ट्रिंग में टेंशन प्रोड्यूस होगा जो कि अंदर की ओर प्रोड्यूस होगा। यहाँ का जो टेंशन है इसको हम टी बी नाम दे देते हैं। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं कि tension T B that will be equal to the centrifugal force, और सेंट्रीफ्यूगल फोर्स यहाँ पे हो जाएगा M V B square upon R, लेकिन आर की जगह पे वापस यहाँ पे लेंथ एल, राइट। यहाँ पे और कोई फोर्स नहीं लग रहा, बाहर की ओर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, अंदर की ओर टेंशन टी बी, तो ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर रहे होंगे, दैट्स ऑल। इसको कह देते हैं हम इक्वेशन नंबर थ्री। वैसे ये इक्वेशन हमें काम में आने वाला नहीं है यहाँ पे, लेकिन फिर भी मैंने ये इक्वेशन लिया है क्योंकि आपको इस तरह के, इस तरह के एमसीक्यू बहुत पूछे जाते हैं, तो उसमें बी पॉइंट के ऊपर इस तरह से आप फोर्स कंपेयर कर सकते हो और उससे आपको एक इक्वेशन मिलता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। इसकी मैकेनिकल Energy, मैकेनिकल Energy यानी कि kinetic energy plus potential energy. इससे पहले एक बात मैं बता दूं, आप देख रहे हो कि मैं यहाँ पे ई ए और यहाँ पे ई बी ऐसा कुछ नहीं लिख रहा, क्योंकि ये पूरी जो मोशन हो रही है वो ग्रेविटेशनल फोर्स की प्रेजेंस में हो रही है, राइट। ये ऐसे वर्टिकली घूम रहा है, ये नीचे का पॉइंट है, ये ऊपर का पॉइंट है, ऐसे घूम रहा है। तो पूरी जो मोशन हो रही है वो ग्रेविटेशनल फोर्स की प्रेजेंस में हो रही है और ग्रेविटेशनल फोर्स जो है वो कंजर्वेटिव फोर्स है। और कंजर्वेटिव फोर्स में आप जानते हो कि मैकेनिकल Energy हमेशा कांस्टेंट रहती है, सेम रहती है, इसलिए यहाँ भी मैंने ई लिखा है और यहाँ भी मैं ई लिखूंगा। ऑलराइट, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे ई यानी कि kinetic energy plus potential energy. अब देखिए काइनेटिक Energy तो इस वेलोसिटी से मिल जाएगी और वो हो जाएगी one by two M V B square.
ठीक है, plus potential energy. Potential energy के लिए समझिए, यहाँ पे हमने पोटेंशियल एनर्जी जीरो ली थी। अब इससे बी पॉइंट की बात करें तो बी पॉइंट की जो हाइट है वो एल जितनी है। देखिए आप पाथ मत देखिए, कंजर्वेटिव फोर्स में, कंजर्वेटिव फोर्स में पाथ इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ हाइट इंपॉर्टेंट है। चाहे आप इस बॉब को सीधा ऐसे ले जाओ या फिर ऐसे ले जाओ, दोनों में हाइट उसकी एल जितनी होती है। इसलिए इसकी पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, एम जी एच इक्वेशन से एम जी एल लिख सकते हैं हम। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूं एम जी एल, ये हो जाता है इक्वेशन नंबर फोर। ठीक है, चलिए अब हम जो ऊपर का पॉइंट है यानी कि ये जो सी पॉइंट है इसकी बात करेंगे। उसमें आगे बढ़े उससे पहले एक बात कह देता हूं मैं यहाँ पे। देखिए यहाँ पे फोर्स की बात करें तो इस बॉब का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है एम जी, वो तो नीचे की ओर ही लगेगा, ऑब्वियस सी बात है, राइट। और स्ट्रिंग में अगर टेंशन प्रोड्यूस होता है तो टेंशन ऐसे नीचे की ओर प्रोड्यूस होगा, सही है। लेकिन आपको यहाँ पे कहा है कि यहाँ पे स्ट्रिंग जो है वो स्लैक हो जाती है, इसलिए इसमें टेंशन आएगा ही नहीं। अगर ये स्ट्रिंग स्लैक है तो टेंशन कैसे, राइट। तो यहाँ पे ये टीसी लिखा है इन लोगों ने, लेकिन मैं लिख देता हूं कि TC will be equal to zero. यहाँ पे tension at C point will be zero because string is said to be slack here, alright. अच्छा, ऊपर की ओर, यहाँ ऊपर की ओर सेंट्रीफ्यूगल फोर्स तो लगेगा क्योंकि ये जो मोशन हो रही है वो सर्कुलर पाथ पे हो रही है, तो सर्कुलर पाथ है तो ऑब्वियस सी बात है कि ऊपर की ओर इसमें आपको सेंट्रीफ्यूगल फोर्स तो लगना ही है। तो वो मैं ऊपर की ओर शो कर देता हूं। और ये सेंट्रीफ्यूगल फोर्स आप जानते हो कितना हो जाएगा, M V C square upon L. ठीक है, तो इस पॉइंट पे ये फोर्स और एम जी ये दोनों एक दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं, टीसी का इसमें कोई रोल नहीं होने वाला। तो ये बात मैं आगे अभी दिखाता हूं। पहले मैं यहाँ पे एक पार्टीशन कर लेता हूं और अब हम आगे लेते हैं। यहाँ पे, यहाँ पे हम लिखेंगे फॉर पॉइंट सी। तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूं M G will be equal to how much, M V C square upon L. ये हो जाता है इक्वेशन नंबर फाइव। और इस पॉइंट पे अगर हम मैकेनिकल एनर्जी की बात करें तो mechanical energy kinetic energy plus potential energy जितनी होती है, तो काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी M V C square plus potential energy कितनी हो जाएगी समझिए। देखिए यहाँ पे दिखाता हूं, यहाँ पे पोटेंशियल एनर्जी हमने जीरो ली, वहाँ से लेके यहाँ तक की अगर बात करें तो इसकी टोटल हाइट जो है वो टू एल जितनी हो गई, है ना, टू एल जितनी। तो ऑब्वियसली बात है कि पोटेंशियल एनर्जी कितनी हो जाएगी, M G into two L. Potential energy हो जाएगी M G into two L, सही है। इसको कह देते हैं हम इक्वेशन नंबर सिक्स। चलिए अब इन छह इक्वेशन से ही हमारा पूरा आंसर आने वाला है, सारे आंसर इसी पे से आएँगे। देखिए कैसे। सबसे पहले तो अब देखिए कि ये जो इक्वेशन है, ये इक्वेशन यानी कि इक्वेशन नंबर फाइव, इसमें से, अ, एम कैंसिल हो जाएगा तो वी सी स्क्वायर को आप सब्जेक्ट बना लो तो जी एल मिल जाएगा, राइट। तो इसमें से वी सी हमें मिल सकता है। तो मैं लिखता हूं यहाँ पे, now from equation five we can say that VC will be equal to what? Under root of GL. तो भाई ये तो एक हमारा आंसर हो गया, क्योंकि हमें C पॉइंट के ऊपर इसकी वेलोसिटी कितनी थी वो फाइंड करनी थी। तो C पॉइंट के ऊपर इसकी वेलोसिटी आ रही है अंडर रूट जी एल, ये हमारा एक आंसर हो गया। अब इसे हम यूज कर सकते हैं, ये वीसी का जो इक्वेशन है इसे हम यूज कर सकते हैं इक्वेशन नंबर सिक्स में, क्योंकि यहाँ पे वीसी है तो हमें इससे टोटल एनर्जी मिल जाएगी। तो मैं लिखता हूं यहाँ पे using this in equation number six, इसको मैं इक्वेशन सिक्स में ऐड कर रहा हूं। तो ऐसे आपको E is equal to मिल जाएगा वन बाई टू एम, देखिए वी सी स्क्वायर यानी कि जी एल हो जाएगा, राइट, प्लस ये है टू एम जी एल। तो अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पे मैं एक पार्टीशन कर लेता हूं यहाँ पे। चलिए, तो अब हम लिख सकते हैं कि टोटल एनर्जी या फिर कहें कि मैकेनिकल एनर्जी जो है वो हो जाती है five by two M G L, right. देखिए ये वैसे मांगा नहीं है आंसर के तौर पे, लेकिन फिर भी ये एक इंपॉर्टेंट वैल्यू है तो मैं इसे ब्रैकेट कर रहा हूँ कि मैकेनिकल एनर्जी जो है टोटल वो five by two G L है। और याद रहे कि ये जो मैकेनिकल एनर्जी है वो पूरी प्रोसेस के दौरान कांस्टेंट रहने वाली है। तो अगर ये कांस्टेंट है तो इसको मैं कंपेयर कर सकता हूं, यहाँ पे देखिए इस इक्वेशन के साथ, इक्वेशन फोर के साथ। तो अगर मैं इक्वेशन फोर के साथ कंपेयर करता हूं तो उसमें से मुझे वी भी मिल सकता है। तो चलिए इसे करते हैं हम, मैं यहाँ पे लिख लेता हूं comparing this with equation 4। ठीक है, तो लेफ्ट साइड में मैं लिख लेता हूँ ई की value five by two M G L और राइट साइड में इक्वेशन 4 जो है one by two M V B square plus M G L. ठीक है, अब इसमें से आप देख पा रहे हो कि एम तो कैंसिल ही हो जाएगा, तो बचेगा ये कि one by two V B square, इसे मैं सब्जेक्ट बना रहा हूँ, that will be equal to five by two G L minus G L. तो ऑब्वियसली बात है कि ये हो जाएगा three by two G L. अब इसमें भी दोनों साइड जो डिनोमिनेटर में 2 है कैंसिल हो जाएगा, तो फिर वी बी का इक्वेशन सीधा निकल के आ जाता है that V B will be equal to under root of three G L, है ना। V B will be equal to under root of three G L, और ये हमारा एक आंसर है, इसे मैं ब्रैकेट कर लेता हूँ। तो हमें बी पॉइंट की जो स्पीड है वो मिल गई। चलिए अब हमें वी ज़ीरो फाइंड करना है, राइट। तो इसके लिए ये इक्वेशन बेटर है। देखिए ई की वैल्यू तो हमें मिली गई और इसमें से हम वी ज़ीरो फाइंड कर सकते हैं, तो फिर ये है इक्वेशन 2, याद रखिएगा। तो अब मैं लिखता हूँ कि putting value of E in equation 2, equation 2 में ई की वैल्यू जो कि है five by two M G L, वो मैं पुट कर रहा हूँ। इक्वेशन 2 में राइट साइड क्या है, सिर्फ one by two M V zero square. ठीक है, तो अब इसे हम सॉल्व कर लेते हैं, तो इससे हमें मिल जाएगी दरअसल वी ज़ीरो की वैल्यू। चलिए तो अब हम लिख सकते हैं इसमें से, देखो one by two M cancel हो जाएगा, तो सीधा दिख रहा है कि V zero will be equal to under root of five G L, right. इसे हम वी ए भी कह सकते हैं, ये ए पॉइंट की वेलोसिटी है इसलिए हम वी ए भी कह सकते हैं, और आपको क्वेश्चन में वी ज़ीरो लिख के दिया हुआ है इसलिए वी ज़ीरो भी कह रहे हैं। तो ये हो गया एक और आंसर स्पीड का, ए पॉइंट के ऊपर इसकी जो स्पीड है under root five G L है। बच्चों मैं चाहूँगा कि ये एक वैल्यू आप याद रखिए, क्योंकि इस तरह के जो क्वेश्चंस हैं वो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत आते हैं कि भाई एक बॉब को ऐसे लटकाया गया है और नीचे से उसे वी ज़ीरो वेलोसिटी दी गई है और जब वो ऊपर पहुंचता है तब स्ट्रिंग उसकी स्लैक होती है। तो ऐसे में वी ज़ीरो जो है वो हमेशा under root five G L जितनी होती है। आप देख पा रहे हो कि इसमें मास नहीं है, ये सिर्फ लेंथ के ऊपर डिपेंड कर रहा है, under root five G L. तो आप इस वैल्यू को वहां पे सीधा यूज कर सकते हो। चलिए अब हमें फाइंड करना है काइनेटिक एनर्जी का रेशियो, बी और सी पॉइंट की काइनेटिक एनर्जी का रेशियो। तो ये हम फाइंड कर लेते हैं। Now the ratio K B upon K C will be what then? That will be equal to 1 by 2 m V B square upon 1 by 2 m V C square. तो देखो 1 बाई 2 एम तो कैंसिल ही हो जाएगा। अब वी बी स्क्वायर, ये रहा वी बी, और आगे हमने देखा था वी सी, वी सी कितना था? वी सी था अंडर रूट जी एल, तो वी सी स्क्वायर हो जाएगा सिर्फ जी एल। तो ये दोनों ही वैल्यू हम पुटअप कर देते हैं। तो ऑब्वियसली बात है कि ये आ जाएगा वी बी स्क्वायर यानी कि थ्री जी एल और वी सी स्क्वायर यानी कि जी एल। तो के बी अपॉन के सी मिल रहा है 3, है ना। K B upon K C will be equal to just 3। तो ये हो गया हमारा एक और आंसर। यहाँ पे दोनों ही वेलोसिटी पे से आपको दोनों की काइनेटिक एनर्जी का रेशियो लेना था, तो ये मिल गया। देखिए समझने वाली बात है, बी पॉइंट पे जो काइनेटिक एनर्जी है वो सी पॉइंट पे यानी कि जो टॉप मोस्ट पॉइंट है उसकी काइनेटिक एनर्जी से 3 गुना ज्यादा है, 3 टाइम्स मोर, राइट। तो ये आगे सारे आंसर। अब एक लास्ट क्वेश्चन ये भी पूछा है इसमें, जिसे हम फिगर में सॉल्व करते हैं। देखिए आपको ये पूछा है कि comment on the nature of the trajectory of the bob after it reaches the point C. अब देखिए यहाँ पे पहुंचने के बाद उसकी ट्रेजेक्टरी कैसे रहेगी। अब यहाँ पे इसको वेलोसिटी तो है, ऐसा तो नहीं कि यहाँ पे वेलोसिटी जीरो है, वीसी की वैल्यू आपको मिली, तो यहाँ पे वेलोसिटी है और ऑब्वियसली वो टेंजेंशियल डायरेक्शन में होगी। अब अगर ये स्ट्रिंग ऐसे ही बंधी हुई है तो ऑब्वियसली बात है कि ये ऐसे सर्कुलर पाथ पे ही जाएगा। मैं कह रहा हूं कि अगर ये स्ट्रिंग ऐसे ही बंधी हुई है तो सी पॉइंट के बाद वो अटक नहीं जाएगा, नीचे गिर नहीं जाएगा, वो अपना सर्कुलर पाथ कंप्लीट करेगा।
और बाय चांस आपको ऐसा पूछा गया है कि भाई सी पॉइंट पे पहुँचने के बाद उसकी स्ट्रिंग काट डाली जाती है तो क्या होगा? तो ऐसे में क्योंकि ये वेलोसिटी टेंजेंशियल डायरेक्शन में है तो ये बॉब सिंपली प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा, इस तरह से प्रोजेक्टाइल मोशन करेगा, राइट। अब देखते हैं example 6.8। To simulate car accidents, auto manufacturers study the collisions of moving cars with mounted spring of different spring constants. Consider a typical simulation with a car of mass 1000 kilograms moving with a speed 18 kilometers per hour on the smooth road and colliding with a horizontally mounted spring of spring constant 6.25 into 10 raised to 3 Newton per meter. What is the maximum compression of the spring? चलिए पहले तो मैं आपको एक बात समझा देता हूं। देखिए, कार मैन्युफैक्चरर्स जो है अपनी कार की जो भी सिक्योरिटी सिस्टम्स है वो काम कर रही है कि नहीं कर रही है उसे चेक करने के लिए क्या करते हैं कि कार को पहले दौड़ा के फिर एक स्टेज जैसा होता है जिसमें एक स्प्रिंग लगी हुई होती है उसके साथ टकराते हैं। अब जब कार टकराएगी तो पता चल जाएगा कि उसमें कितना डैमेज हुआ, उसमें सीट बेल्ट काम कर रहे थे कि नहीं, उसमें एयर बैग और दूसरे सिक्योरिटी सिस्टम्स जो हैं वो काम कर रहे थे कि नहीं। अब इसको समझने के लिए ये फिगर देखिए। देखिए इस तरह का अरेंजमेंट होता है। देखिए ये है कार और ये है स्प्रिंग और ये उसके साथ जुड़ा हुआ एक स्टेज है। पहले कार यहाँ पीछे तक थी, ये स्टेज जो है वो यहाँ पर था और कार यहाँ पे टकराई और स्टेज ऐसे पूरा दबा, यानी कि स्प्रिंग पूरी ऐसे दब गई है। तो स्प्रिंग कितनी दबी है, मैक्सिमम कितनी दबी है, वही फाइंड करना है। तो देखिए हमें यहाँ से लेके यहाँ तक का ये जो डिस्टेंस है वो एक्सएम फाइंड करना है, ठीक है। स्प्रिंग ऐसे दबी है तो जो मैक्सिमम स्प्रिंग का कंप्रेशन है वो आपको फाइंड करना है। ऑब्वियसली बात है कि जैसे जैसे कार आगे जाती जाएगी वैसे वैसे स्प्रिंग दबती जाएगी, कार की वेलोसिटी कम होती जाएगी और जहां पे कार की वेलोसिटी जीरो हो जाती है उससे आगे फिर स्प्रिंग दबेगी नहीं, और वो जो पोजीशन है वो स्प्रिंग की मैक्सिमम कंप्रेशन वाली पोजीशन है जो कि हमने यहाँ पे शो की है। तो ये स्टेज पहले यहाँ था और मैक्सिमम यहाँ तक दब गया, एक्सएम जितना दब गया, यानी कि स्प्रिंग का मैक्सिमम कंप्रेशन जो है वो एक्सएम जितना है और यही हमें फाइंड करना है। चलिए पहले तो मैं यहाँ पे जो वैल्यूज दी है वो लिख लेता हूँ। एक तो आपको मास दे दिया है कार का, कार का मास है 1000 केजी। दूसरा कार की स्पीड दे दी है आपको 18 किलोमीटर पर आवर।
आपको पता है कि इसे आप फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई कर लीजिए तो ये आपको मीटर पर सेकंड में मिल जाएगा। तो ऑब्वियसली बात है कि ये मिलेगा फाइव मीटर पर सेकंड, यानी कि कार की स्पीड थी फाइव मीटर पर सेकंड। और स्प्रिंग का फोर्स कांस्टेंट आपको दे दिया है six point twenty five into ten raise to three newton per metre. और आपको मैक्सिमम कंप्रेशन फाइंड करना है, यानी कि एक्सएम फाइंड करना है। अब यहाँ जैसे कि हमने बात की कि कार की जो काइनेटिक एनर्जी है वो इस जगह पे पूरी की पूरी स्प्रिंग की पोटेंशियल एनर्जी में स्टोर हो जाएगी, राइट। तो हम ये लिख लेते हैं, here kinetic energy of car will be stored in potential energy of spring, यानी कि हम कह सकते हैं कि kinetic energy is equal to the potential energy. Now kinetic energy is one by two M V square and the potential energy will be one by two K X M square. यहाँ पे एक्स एम जितना मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट हुआ है तो एक्स एम स्क्वायर लेंगे हम। अब इसमें से वन बाई टू कैंसिल हो जाएगा और आप एक्स एम स्क्वायर फाइंड कर सकते हो इस तरह से। X M square will be equal to M upon K and V square, right. अब यहाँ पे वैल्यूज पुटअप कर देते हैं। देखिए एम है one thousand multiplied by V square, यानी कि पाँच का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, डिवाइड बाय के की वैल्यू आपको दे दी है six point twenty five into ten raise to three. अब इसे सॉल्व करते हैं। देखिए यहाँ पे टेन रेस टू थ्री तो वैसे भी कैंसिल हो जाएगा, twenty five divide by six point twenty five, that will give you X M square as four, right. तो इसमें से एक्स एम आपको मिल जाएगा, X M will be equal to just two, two metre. तो इसका मतलब ये हुआ कि स्प्रिंग का मैक्सिमम कंप्रेशन कितना होगा, स्प्रिंग का मैक्सिमम कंप्रेशन होगा टू मीटर, राइट। चलिए अब देखते हैं example 6.9। Consider example 6.8, taking the coefficient of friction mu to be 0.5 and calculate the maximum compression of the spring. यानी कि अभी हमने एग्जाम्पल 6.1 में जो केस देखा उसी केस को आप फ्रिक्शन को कंसीडर करके लीजिए। देखिए एग्जाम्पल 6.8 में हमने कहीं भी फ्रिक्शन को कंसीडर नहीं किया था, राइट। यहाँ पे फ्रिक्शन कंसीडर करना है और म्यू की वैल्यू जो है वो 0.5 लेनी है। तो मैं फिर से एक बार जो वैल्यूज वहाँ पे दी थी वो लिख लेता हूँ। देखिए एक तो मास दिया था आपको 1000 केजी, ठीक है। फिर हमें स्पीड मिल गई थी कार की, वो मिली थी 5 मीटर पर सेकंड, और जो के की वैल्यू है, स्प्रिंग कांस्टेंट के की वैल्यू, वो थी 6.25 into ten raise to three.
न्यूटन पर मीटर। और अब म्यू आपको लेना है कोएफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन 0.5, और इस नई सिचुएशन में आपको एक्सएम फाइंड करना है। ठीक है, चलिए हम वही फिगर यूज करते हैं यहाँ पे। देखिए इस तरह से ये है कार और ये कार यहाँ से ऐसे v is equal to 5 metre पर सेकंड की स्पीड से आती है और ये स्टेज था, ये स्प्रिंग पहले यहाँ तक थी, ये उसका स्टेज था जो कि कंप्रेस होके यहाँ तक आ जाता है। आप देख रहे हो कि ये स्टेज यहाँ तक आ गया और यहाँ पे कार की वेलोसिटी ज़ीरो हो गई है, यानी कि ये जो डिस्प्लेसमेंट हुआ वो स्प्रिंग का मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है। स्प्रिंग का जो मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट है इसे हम यहाँ पे ऐसे दिखाते हैं, मैं यहाँ पे ड्रॉ कर लेता हूँ। ये है स्प्रिंग का मैक्सिमम डिस्प्लेसमेंट एक्सएम, राइट। अब समझिए इस दौरान, इस पूरी प्रोसेस के दौरान, यानी कि जब ये कार इस तरफ आ रही है तब स्प्रिंग का जो रिस्टोरिंग फोर्स है वो ऐसे बाहर की ओर लग रहा होगा। ऑब्वियसली बात है कि स्प्रिंग ऐसे अंदर कंप्रेस हो रही है तो स्प्रिंग का जो रिस्टोरिंग फोर्स है वो बाहर लग रहा होगा। तो मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ स्प्रिंग का रिस्टोरिंग फोर्स बाहर की ओर इस तरह से इस तरफ ये हो जाता है स्प्रिंग का रिस्टोरिंग फोर्स एफ एस। और दूसरी बात कि इस बार यहाँ पे जो सरफेस है वो स्मूथ नहीं है, यहाँ पे फ्रिक्शन है। मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे। तो ऐसे में कार पे जो फ्रिक्शनल फोर्स लगेगा वो भी ऑब्वियस सी बात है कि मोशन की अपोजिट डायरेक्शन में, यानी कि राइट साइड में लगेगा। मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, ये है फ्रिक्शन फोर्स एफ। देखिए कार इस तरफ मोशन में है तो ऑब्वियस सी बात है कि जो फ्रिक्शन फोर्स है वो ऐसे बाहर की ओर लगेगा। ठीक है, अब मैं आगे बढ़ूं उससे पहले आपको एक बात मैं दिखा देता हूं। यहाँ पे देखिए कि स्प्रिंग का जो रिस्टोरिंग फोर्स है और कार का डिस्प्लेसमेंट है वो दोनों अपोजिट डायरेक्शन में, ये बात याद रखना। साथ ही यहाँ पे जो कार का फ्रिक्शन फोर्स है और डिस्प्लेसमेंट है वो भी दोनों अपोजिट डायरेक्शन में है ना। तो इससे क्या होगा कि स्प्रिंग के रिस्टोरिंग फोर्स से जो वर्क होगा वो नेगेटिव होगा और फ्रिक्शन फोर्स से जो वर्क होगा वो भी नेगेटिव होगा। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि मुझे यहां पे वर्क एनर्जी थियरम यूज करना है। लेकिन उससे पहले जरा हम नॉर्मल फोर्स के बारे में बात कर लेते हैं। देखिए नॉर्मल फोर्स एमजी के अपोजिट लगता है और वो इस तरह से होगा। ये हो गया नॉर्मल फोर्स, ये मैंने कार का सेंटर ऑफ ग्रेविटी लिया है और ये हो गया यहाँ पे mg, राइट। तो यहाँ पे नॉर्मल फोर्स जो है वो mg जितना हो जाएगा, मैं लिख लेता हूँ here Normal force N will be equal to mg, but as we know that m is 10 raised to 3 and g can be taken as 10, so it will be 10 raised to 4, 10 raised to 4 Newton. ठीक है, सो फ्रिक्शन या फिर कहें friction force, that is F is equal to mu N, and mu is given just 0.5 multiplied by 10 raised to 4, so the friction force will be 5 into 10 raised to 3 Newton. Alright, चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे Work Energy theorem से। मैं यहाँ पे लिखता हूं as per Work Energy theorem. देखिए Work Energy theorem में हम normally delta K is equal to W लेते हैं, लेकिन यहाँ पे एक चेंज आएगा। Delta K will not be just equal to W, it will be equal to W S plus W F. समझिए, यहाँ पे सिर्फ स्प्रिंग का फोर्स नहीं है, यहाँ पे फ्रिक्शन फोर्स भी प्रेजेंट है। देखिए अगर सिर्फ कंजर्वेटिव फोर्स ही प्रेजेंट हो तो इक्वेशन सिंपल रहता है, delta K is equal to W. यहाँ पे कंजर्वेटिव फोर्स एफ एस है तो उसका वर्क हो जाएगा डब्ल्यू एस, राइट। लेकिन अगर नॉन कंजर्वेटिव फोर्स भी प्रेजेंट है तो उसका भी वर्क आपको ऐड करना पड़ेगा। जैसे कि यहाँ पे नॉन कंजर्वेटिव फोर्स यानी कि फ्रिक्शन फोर्स है तो उसका वर्क डब्ल्यू एफ मुझे ऐड करना पड़ेगा। मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूं कि W S is work done by spring and W F is work done by friction. चलिए अब आगे बढ़ते हैं। देखिए डेल्टा के यानी कि final kinetic energy minus initial kinetic energy. अब समझिए यहाँ पे कार की फाइनल काइनेटिक एनर्जी तो जीरो हो जाएगी क्योंकि कार रुक जाती है, और इनिशियल काइनेटिक एनर्जी के लिए हम लिख सकते हैं one by two M V square, simple. अब बात करते हैं डब्ल्यू एस की, Work done by spring. अब ये आएगा नेगेटिव। नेगेटिव इसलिए क्योंकि मैंने आपको आगे ही बताया कि स्प्रिंग का फोर्स और डिस्प्लेसमेंट अपोजिट डायरेक्शन में, तो वर्क हमेशा नेगेटिव हो जाएगा। और दूसरा ये जो फोर्स है एफ एस, ये कांस्टेंट फोर्स नहीं है, ये वेरिएबल फोर्स है, इसलिए वेरिएबल फोर्स से होने वाला वर्क मुझे ऐसे लिखना पड़ेगा, integration F S D x from the limit 0 to x M.
ये बात आपको पता ही है। ऑलराइट, अब लेते हैं डब्ल्यू एफ। डब्ल्यू एफ यानी कि वर्क डन बाय फ्रिक्शन, ये भी नेगेटिव आएगा क्योंकि फ्रिक्शन फोर्स ऐसे राइट साइड में लग रहा है और डिस्प्लेसमेंट लेफ्ट साइड में हुआ है, तो इसे भी मैं ले लूंगा नेगेटिव, बट ये फोर्स कांस्टेंट है इसलिए इसमें सिर्फ फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट यानी कि friction force F into displacement X M हम लिख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये हो जाएगा negative one by two M V square, ठीक है, और is equal to ये हो जाएगा नेगेटिव। देखिए ये इक्वेशन जाना पहचाना लग रहा होगा, दरअसल ये इक्वेशन हमने यूज किया था स्प्रिंग के अंदर स्टोर होने वाली पोटेंशियल एनर्जी के लिए। इसका आंसर आपको पता होगा, इसका आंसर आता है one by two K X M square. Simple सी बात है, एफ एस इजकल टू हो जाता है के एक्स, तो के तो कांस्टेंट निकल जाएगा, फिर एक्स का इंटीग्रेशन हो जाएगा एक्स स्क्वायर बाई टू और फिर उसमें अपर लिमिट डाल दोगे आप तो हो जाएगा X M square by two, यानी कि एज ए होल ये मिल जाएगा आपको minus one by two K X M square, right. तो अब इसे मैं लिख लेता हूं यहाँ पे, ये हो जाता है minus one by two K X M square और ये हो जाता है एफ एक्स एम। चलिए अब इसे सॉल्व करते हैं। देखिए इसमें दोनों ही साइड नेगेटिव कैंसिल हो जाएगा और दूसरा कि मैं पूरे इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो ये वन हाफ वन हाफ निकल जाएगा, यहाँ पे टू से मल्टीप्लाई कर लूंगा मैं, ठीक है। तो इक्वेशन मुझे ऐसे मिलेगा, अब यहाँ पे हो जाएगा M V square is equal to K X M square plus two F X M. अब इसमें जितनी भी वैल्यूज है पुटअप कर लेते हैं हम। देखिए एम मास है ten raise to three, V square, V है फाइव तो वी स्क्वायर हो जाएगा twenty five is equal to K की वैल्यू आपको दे दी है six point twenty five into ten raise to three X M square, ठीक है, प्लस टू एफ। देखिए एफ यानी कि फ्रिक्शनल फोर्स जो है वो आपको मिल गया है और वो है five into ten raise to three and X M. अब देख पा रहे हो कि ये एक्स एम का क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनने जा रहा है, तो मैं इसे सॉल्व ही कर लेता हूँ सीधा। देखिए ये टेन रेस टू थ्री तो दोनों साइड से कैंसिल हो जाएंगे, ठीक है, और आपको मिल जाएगा क्वाड्रेटिक इक्वेशन इस तरह से six point twenty five X M square plus ten X M minus twenty five is equal to zero. अब इसे हम quadratic equation a x square plus b x plus c से कंपेयर कर लें तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा A that is equal to 6.25, B that is equal to 10 and C that is equal to minus twenty five. अब इसमें से हम xm फाइंड कर सकते हैं। इक्वेशन आपको याद होगा, माइनस बी प्लस और minus under root of b square minus four a c upon two a. अब देखिए माइनस बी यानी कि माइनस टेन प्लस और minus under root of b square, b square यानी कि हंड्रेड माइनस फोर ए सी। अब देखिए यहाँ पे सी ऑलरेडी माइनस है तो दरअसल ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा और फोर ए सी आप करोगे तो वो मिल जाएगा six twenty five and upon two a that is twelve point five. ठीक है, तो अब ये मिल जाएगा x m is equal to minus ten plus और minus twenty six point nine divide by twelve point five. ठीक है, अब ऑब्वियस सी बात है कि हमें xm की पॉजिटिव वैल्यू ही कंसीडर करनी पड़ेगी यहाँ पे। तो अगर हम पॉजिटिव वैल्यू कंसीडर करते हैं तो क्या होगा, देखिए, considering positive value we'll get xm is equal to approx 16.9 divided by 12.5, right? So this will give you xm is equal to 1.35, 1.35 meter. So here is our final answer that in such condition when we consider the friction as well, we get xm is equal to 1.35. आपने देखा 6.8 एग्जाम्पल जो था उसमें हमने फ्रिक्शन कंसिडर नहीं किया था, केस वही था लेकिन फ्रिक्शन कंसिडर नहीं किया था, तो हमें xm की वैल्यू मिल रही थी 2 मीटर, जबकि यहाँ पे हमने फ्रिक्शन कंसिडर किया है तो xm की वैल्यू आपको कम मिल रही है, यानी कि स्प्रिंग का कंप्रेशन कम हो रहा है, सिर्फ 1.35 जितना ही हो रहा है। ऑलराइट, तो इस तरह से बच्चों आज हमने जो एग्जाम्पल्स देखे हैं वो बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स थे। 6.7 में आपने देखा कि किस तरह से एक सर्कुलर पाथ पे घूमने वाली चीज़ के लिए हम ग्रेविटेशनल फील्ड की प्रेजेंस में किस तरह से उसकी टोटल एनर्जी फाइंड कर सकते हैं या किसी भी पॉइंट पे उसकी वेलोसिटी कैसे फाइंड कर सकते हैं। और एग्जाम्पल 6.8 और 6.9 तो वैसे एक दूसरे के साथ रिलेटेड थे। 6.8 में विदाउट फ्रिक्शन और 6.9 में with friction work energy theorem का यूज़ कैसे करना चाहिए ये हमने यहाँ पे समझा।
तो इसी के साथ बच्चों ये लेक्चर हम यहाँ पे समाप्त करते हैं। आज के ये सारे न्यूमेरिकल्स के पीडीएफ की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में रख दी है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं और उसमें से लिख सकते हैं। लेकिन फिर भी मैं चाहूँगा कि आप यहाँ पे वीडियो के एक-एक शॉट को, अ, पॉज करके उसमें से लिखे तो ज़्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि जिस तरह से आपने इस न्यूमेरिकल को समझा है उस तरह से टेक्स्ट बुक में नहीं दिया है। ये जो मेथड मैंने यहाँ पर आपको करवाई है वो ज़्यादा इजी और समझने में, याद रखने में आसान मेथड है। तो I wish कि आप इसी में से लिखें, ठीक है। So here with Anshuman Baldania signing off, take care.